नो घुट या तो हलो दोस्तों देखिए मेरा हम अपने से चोमीन अज बनाने जा रहे हैं दिख लिजे यह मेरा नूडर्स है चौमीन है इस प्तिसिंस जलोग के तो आदियविक्त्ति स्येश्य प्याज बरेंटे हुआ सबसे खेंऐ। आप ड्यकल को बंद आया में निरुपtt कया तय जाने कर देन किमाकर जबन है। इस इससे औल है की आधियया थार ये तर दिखते हैं। इस खोड़ रहे हैं तेल का डबा तेल का धकन और दोस्तों ये तेल डालने जा रहे हैं ये तेल हमने डाल दिये हैं तेल डाल चुके हैं अब इसको धकल लगा देंगे और सबसे पहले डालेंगे हम और ये समागरी है मेरा देखिए टमाटर सोस चिल्ली सोस सोया सोस उसके बाद बैने गार ये हजिना मुटू नमक और ये सादा नमक और ये मेरा मसाला बस इतने ही से बनाई है और सबसे पहले हम डालेंगे आदी और लसुन डालेंगे ये आदी लसुन डाल दिये हैं ये सिंगला मेच सिंगला मेच इत्याज उसकी बाद ये थोड़ा सा गाजर और दिन्स और ये थोड़ा सा कोबी डाल दे रहे हैं कोबी कम है दोस्तों और इस तो भूंजेंगे अच्छी दढ़न के अबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब योसर्दुप्धू यह लठा-लठा हो गया है, इसको छिरीयाने कोसिज कर रहे ह हूं, थूड़ा ज्याधा पक गया है, इससे थ्थूड़ा कम पकता है, थ्थूड़ा सा ज्ऴ्पट गया है ये, ज्यादा घंटन रा भी गया होगा, रखे- इसलिए इसा हो गया है यह इतना सारा है और एक यहां भी है देख लेजिए इसको यह तो ठंडा गया ठीक ठंडा गया है यह तो फिर सही है यह भी कोई-कोई लठा-लठा हो चुका है कर दो करते हैं शेख रहा कर दो किृट्सुटा कर दो कर दो फिंदा कर दो, कि अस्थी इसरिए आपपलो मुणका दो कर दो किए आए पर लिए धो कि दो ऊहाँ, ये दोस्तों, एक बार और होगा, ये दो बार, दो बार, दो बार, यहने कि और तीन किस्तिम बनाएंगे, तीन किस्तिम होगा, क्योंकि मेरा क्राइच छोटा है, बल्सकति हैं तोट तक हम आपको दिखाते हैं समाग 진ाब है यह स्यिला काट लेना है आदि न सुन थुला चाटेन के और यह गुंड़ा कर लाद देखिए चाप की स्यूंडा है और यह बींस बढ़ा बढ़ा इस चोड़ा चोड़ा करना है इतना चोड़ा चोड़ा देख लीजिए तो यह भूजा गया है अब डालते हैं मेट्रियल मेट्रियल यह मर्चा काटे नहीं थे तो मर्चा काट रहे हैं मर्चा भूल गया थे काटने के लिए तो हम डालने जा रहे हैं मिर्चा मिर्चा डाल दिये हैं अब भूजाने के लिए मसाला डाला होगा हमको अब इस तो यह जो डाल दे रहे हैं ताकि डलेगा उसके बाद यह टमाटर सोस था यह स्वया सोस है इसके बाद डाल रहे हैं चिल्ली सोस यह दिखा दे रहा है चिल्ली सोस डाल दियें चिल्ली सोस कम डालना है अब डाल दे रहे हैं बेनेगर का पान ही अब फिर दिलागे चलाएं कि अब डाल दोस्तों बेनेगर प्ला ज्यादा डाल गया था क्योंकि आचानक डालना पड़ता है अब तो आप मसरा डाल देते हैं इतना सारव मसरा डाल देते हैं यह जी नमटों डाल देते हैं पहले इसलिए डाल रहा हूं ताकि यह यह नमक डाल दे रहे हैं आने अलो नमक अब यह चोमिन डाला रहा है इसको थो भून लेना है इसको चोमिन डाल दे पूरे इसको हम दो बार करेंगे अब इसको चलाते हैं इसको चलाते रहना है जब तक भूंगा भीनेगा नहीं तब तक इसको हिलाते रहना है आज को धिमा कर दियें ताकि मसला जलेगा नहीं आज कर पर हम कलाये जला चुके हैं और इसमें अलग इसलिए कर दियें ताकि बनेगर पानी तो जो है ज़्यादा जला गया था कल भी डिलाया था इसी तरह ज्यादा तो मतलब ऐसे थोड़ा खटा लग रहा था इसलिए थोड़ा कम डाल रहे हैं डिला गया अचानक लेकिन जब तक इस चलाते रहेंगे जब तक इस भीन ना जाता है तब तक चलाते रहना है लग लग भीन गया है तो थोड़ा सा इसको आज को थोड़ा ज़्यादा कर ज़ते हैं अज़ा दा कर दी मॉझा ज़रा थे इसको फिक कम कर दियें तक इस मसाला करा है ज़ने ना तो ये बंकर के त्यार हो गया है, दिख लिजिए अब इसको हम पल्टी करेंगे, चेंज करेंगे, इसको हम इसको लाही में चेंज करेंगे, तो ये मेरा चोमिन बनके रेडी हो गया है, इसमें से खाली कर दिए हैं, तो दोस्तो हम चोमिन बना के दिखा दिए हैं, और खाली हैं, खाएंगे अभी दिख लिजिए, और उधर भी दे देंगे, और उसके बाद दूसरा जो अभी ये बचल है, और भी बचल है, इसको फिर से अभी इसको कड़ाई को थोड़ा साप करेंगे, उसके बाद दुबारा फिर से बनाएंगे, क्योंकि उधर का डो, दो चार, उधर का पांच प्लेट देना है, इसलिए तो जादा बनाना कि बाद लगी इसकू करेंग करेंगे